हेलो एवरीवन, पिछली बार आ, पिछली वीडियो में हमने आ, कक्षा ग्यारहवीं की चैप्टर सेकंड इलेवेंथ की चैप्टर सेकंड स्टार्ट की थी जीव जगत का वर्गीकरण, जिसमें हमने वर्गीकरण का अर्थ क्या है, वर्गीकरण की आवश्यकता क्यों पड़ी, विभिन्न प्रकार की जीव इस संसार में रहते हैं तो वर्गीकरण की आवश्यकता क्यों पड़ी, ये हमने पढ़ा था, इस पर वीडियो बनाया था। उसके बाद जगत पद्धति अलग अलग वैज्ञानिकों के अनुसार पूरे जीव जो इस दुनिया में मौजूद हैं उनको कितने वर्गों में रखा गया, आ, उनके अनुसार कितने जगत में उनको बांटा गया, उनका वर्गीकरण किया गया, यह पढ़ा था। जिसके अंतर्गत हमने पढ़ा था कैरोलस लीनियस ने जितने भी जीव हैं उनको दो वर्गों में बांटा, जिसको द्वि जगत पद्धति कही गई। एक जो अपना खाना स्वयं बना सकते हैं प्लांटिया, दूसरा जो अपना खाना स्वयं नहीं बना सकते हैं एनिमेलिया। इसके पहले हमने बात की थी कि सबसे पहले वर्गीकरण किया था अरस्तु ने। अरस्तु ने पादपों को तीन वर्गों में रखा था, वृक्ष, वृक्ष, शाक और झाड़ियाँ। वृक्ष, झाड़ियाँ और शाक। और जंतुओं को लाल रक्त के आधार पर रखा था, एक जिसमें लाल रक्त उपस्थित हो और दूसरा जिसमें अनुपस्थित हो। उसके बाद कैरोलस लीनियस ने द्विजगत पद्धति दी, प्लांटिया एनिमेला। त्रिजगत पद्धति दी हैकल ने 1866 में, जिसमें इसके अंतर्गत उन्होंने प्रोटिस्टा प्लांटिया एनिमेला में विभाजित किया, तीन जगत बनाया सारे जीवों का। उसके बाद था कॉपलैंड ने, जिन्होंने चतुर्जगत पद्धति दी, मोनेरा, प्रोटिस्टा, प्लांटिया, एनिमेला। और जो सबसे ज़्यादा मान्यता जिसको मिलती है, जिसके बारे में अभी हम पढ़ते हैं, आर एच विटेकर, जिन्होंने पंच जगत पद्धति दी, पद्धति 1969 में दी, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. आज इन्हीं को विस्तार से पढ़ रहे हैं। इन्हीं को विस्तार में सबसे पहला है मोनेरा। तो सबसे पहले हम मोनेरा लेंगे कि मोनेरा जगत जो है वो क्या है, उनमें किस तरीके के जीव आते हैं। ओके, तो मोनेरा पंच जगत पद्धति जो कि आर एच विटेकर ने दी थी, उसमें पहला है मोनेरा। ओके, तो मोनेरा में जो जीव आते हैं, मोनेरा में सभी बैक्टीरिया जगत के, सभी बैक्टीरिया इसके अंदर, इस जगत में सभी बैक्टीरिया आते हैं। ये संख्याओं में सर्वाधिक होता है, हर जगह पाए जाते हैं, चाहे बर्फ हो, गहरे समुद्र हो, झरने हो, मरुस्थल हो, हर जगह जहाँ दूसरे जीवों का रहना मुश्किल है वहाँ भी ये पाए जाते हैं। कई बैक्टीरिया तो जीवों के शरीर के भीतर रहते हैं परजीव के रूप में। ओके, अब इनका आकार के आधार पर ये चार प्रकार के हैं। गोल गोल जो होता है गोलाकार, उनको कोकस कहते हैं। जो छड़नुमा होते हैं उसे बैसिलस कहते हैं। जो कॉमा के आकार के होते हैं वो विब्रियम होते हैं, और सर्पिलाकार होते हैं उन्हें स्पाइरल कहते हैं। तो आकार के आधार पे मोनेरा, जिसके अंतर्गत बैक्टीरिया आते हैं, वो चार प्रकार के बैक्टीरिया हैं। आकार के आधार पे बैक्टीरिया चार प्रकार के हैं, ओके। अच्छा, एक और चीज़, इनके यह दोनों प्रकार के हो सकते हैं भोजन ग्रहण के आधार पर ये स्वपोषी भी होते हैं और परपोषी भी होते हैं, ओके। इनका जो व्यवहार है वो बहुत ही जटिल होता है। भोजन ग्रहण करने के आधार पर यह परपोषी भी हो सकते हैं और स्वपोषी होते हैं। स्वपोषी भी दो प्रकार के होते हैं, एक प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन उत्पन्न कर सकते हैं और एक रसायनों का संश्लेषण करके। और परपोषी मैंने बताया है, परपोषी जो विभिन्न प्रकार के बीमारियां उत्पन्न करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ओके। तो इसी के आधार पर, उनके व्यवहार के आधार पर, उनकी विशिष्ट संरचना के आधार पर, उनके कार्यों के आधार पर बैक्टीरिया को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है, ओके। दो भागों में वर्गीकृत किया है, एक पहला अध बैक्टीरिया और दूसरा you bacteria. तो पहले हम अध बैक्टीरिया के बारे में लेते हैं, ओके। आध बैक्टीरिया की कोशिका, आध बैक्टीरिया विशिष्ट प्रकार के बैक्टीरिया हैं। ये कठिन स्थानों पे भी पाए जाते हैं, जैसे गर्म झरने, अत्यंत लवणीय जल में। दूसरे बैक्टीरिया की तुलना में ये थोड़े अलग प्रकार के होते हैं कोशिका भित्ति की संरचना के आधार पर, और ये ही लक्षण इनको प्रतिकूल अवस्थाओं में जीवित रखता है। मेथेनोजन, जो आपने सुना होगा मेथेन गैस है ना, मेथेनोजन बैक्टीरिया से प्राप्त होता है, मेथेनो बैक्टीरिया, जो कि जो रूमिनेंट एनिमल होते हैं, जो जुगाली करते हैं पशु, उन पशुओं के आंतों में पाया जाता है। तो आध बैक्टीरिया का एक उदाहरण है मेथेनोजन बैक्टीरिया, जो कि पशुओं के आंत में पाए जाते हैं और वो गोबर से मेथेन गैस का उत्पादन करते हैं। तो methanogen bacteria, okay. Ruminant animal यानी कि रूमिनेंट पशु, ऐसे पशु जो जुगाली करते हैं, अपना खाना दूसरी बार, पहले खाना खा लेते हैं और दूसरी बार वापस उगल के फिर चबाते हैं। दो बार मुंह में ला करके, पहले एक बार खा लेते हैं जल्दी जल्दी, फिर दूसरी बार बैठ के आराम से जुगाली करते हैं, दूसरी बार खाना को आराम से चबा चबा के निगलते हैं, उसे रूमिनेंट एनिमल कहते हैं, ओके। तो ये रूमिनेंट पशुओं के आंतों में पाया जाता है मेथेनोजन, और उनकी गोबर के, गोबर से मेथेन गैस यानी कि जैविक गैस का उत्पादन करता है आद बैक्टीरिया, ओके। नेक्स्ट है you bacteria. देखिए you bacteria को मैंने पहले कह दिया, बैक्टीरिया मोनेरा जगत में चूँकि बैक्टीरिया आते हैं तो मैंने पहले कह दिया आपको कि दो प्रकार के बैक्टीरिया पोषण के आधार पर इनको बताया गया है, स्वपोषी भी है परपोषी भी है, ओके। इसमें हमने परपोषी पढ़ा, अब इसमें हम स्वपोषी और परपोषी दोनों प्रकार के पढ़ेंगे। You bacteria पोषण के आधार पर दोनों प्रकार के होते हैं, ओके।
इनको वास्तविक बैक्टीरिया भी कहते हैं you bacteria को, किनकी इनकी पहचान कठोर कोशिका भित्ति और कसाव के कारण होती है। ओके, आ, इनमें दो प्रकार, स्वपोषी भी होते हैं, परपोषी भी होता है। स्वपोषी में प्रकाश संश्लेषी और रसायन संश्लेषी। प्रकाश संश्लेषी संश्लेषी जैसे एक उदाहरण ज़रूर याद रखिएगा, पूछा जाता है नील हरित शैवाल कहते हैं, बट ये बैक्टीरिया है, साइनोबैक्टीरिया उसको कहते हैं। साइनोबैक्टीरिया को और क्या कहते हैं, नील हरित शैवाल, प्रकाश संश्लेषी। और नॉस्टॉक और एनाबिना, नॉस्टॉक और एनाबिना ये हैं रसायन संश्लेषी। ओके, तो प्रकाश संश्लेषी जैसे आपको पता ही है, इसमें क्लोरोफिल ए पाया जाता है और ये बैक्टीरिया एक कोशिकीय होते हैं। ये प्रकाश द्वारा अपने भोजन को संश्लेषित कर सकते हैं या बना सकते हैं, इसीलिए इनको प्रकाश संश्लेषी और स्वपोषी कहा जाता है। ये कॉलोनी में कॉलोनी में रहती हैं, खूब सारे झुंड बना के, तो यह एक जेलीनुमा आवरण से ढकी होती है, इसलिए छिछली होती हैं। ओके, दूसरा है रसायन संश्लेषी। रसायन संश्लेषी नॉस्टॉक एनाबिना मैंने आपको बताया है, पर्यावरण के नाइट्रोजन को हिट्रोसिस्ट नामक विशिष्ट कोशिकाएं इन बैक्टीरिया में उपस्थित होती हैं नॉस्टॉक एनाबिना में। जो विशिष्ट कोशिकाएं क्या करती हैं, ये नाइट्रोजन को पर्यावरण में जो नाइट्रोजन प्रदूषण के रूप में है, उन नाइट्रोजन को, पर्यावरण के नाइट्रोजन को स्थिर कर सकते हैं, करने की क्षमता होती है इनमें। रसायन संश्लेषी बैक्टीरिया नाइट्रेट, नाइट्राइट एवं अमोनिया जैसे अकार्बनिक पदार्थों को ऑक्सीकृत करते हैं और मुक्त ऊर्जा का उपयोग अपने ही एटीपी उत्पादन के लिए करते हैं। ओके, तो ये नाइट्रोजन, फास्फोरस, आयरन और सल्फर जैसे पोषक तत्वों का पुनर्चक्रण में महत्वपूर्ण यानी रिसाइकल में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो ये याद रखिएगा, इसका उदाहरण नॉस्टॉक एनाबिना और उसमें विशिष्ट प्रकार की कोशिकाएं जिसे कहते हैं हेटेरोसिस्ट। ओके, परपोषी, परपोषी जो अपना खाना खुद नहीं बनाते, दूसरे पे निर्भर रहते हैं, अपघटक भी इनको कहते हैं। परपोषी बैक्टीरिया ये अपघटक हैं। ओके, और ये दूध से दही बनाने में, प्रतिजैव उत्पन्न करने में, लेग्यूम पादपों की जड़ों में पाए जाते हैं, नाइट्रोजन स्थिर करने में। हाँ, कुछ बैक्टीरिया मैंने आपको पहले ही बता दिया रोगजनक भी होते हैं, जो फसलों में और पशुओं में और इंसानों में भी कई प्रकार के बीमारी उत्पन्न करते हैं, जैसे हैजा, टाइफाइड, टेटनस, साइट्रिक कैंकर जैसी बीमारियां उत्पन्न करते हैं। ओके, तो परपोषी दोनों प्रकार के हैं, लाभदायक भी और हानिकारक भी। ओके, लाभदायक में प्रतिजैव उत्पन्न करते हैं, दूध से दही बनाना, ओके, और हानिकारक जो रोगजनक होते हैं। तो परपोषी को आप बांट सकते हैं दो भागों में, लाभदायक और हानिकारक। ओके, इनका प्रजनन, देखिए बैक्टीरिया का प्रजनन मुख्यतः दोनों तरीके से होता है, लैंगिक भी और अलैंगिक भी। ये मोस्टली अलैंगिक प्रजनन होता है, कोशिका विभाजन द्वारा होता है, ये आप पढ़ चुके हैं। कभी-कभी, कभी-कभी कुछ में लैंगिक प्रजनन भी करते हैं। दो बैक्टीरिया, एक बैक्टीरिया दूसरे बैक्टीरिया के अंदर अपने डीएनए को स्थानांतरित कर देता है। तो ऑब्वियसली इसमें मैंने आपको बताया था लैंगिक जनन वह जनन है जिसमें दो जनक भाग लेते हैं। तो एक बैक्टीरिया दूसरे बैक्टीरिया के अंदर अपने डीएनए डाल रहा है, इसीलिए इसको लैंगिक जनन नाम दिया गया है। तो लैंगिक प्रजनन भी कभी-कभी इनमें संभव है, बट अलैंगिक तो ये करते हैं, आपको पता ही है, कोशिका विभाजन द्वारा। ओके, तो ये था अपना मोनेरा जगत। दूसरा है अपने पास प्रोटिस्टा जगत। दूसरा जगत है प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा जगत देखिए, जैसा कि मैं पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, एक कोशिकीय यूकैरियोटिक होते हैं। यूकैरियोटिक हैं इसीलिए इनमें केंद्रक सुगठित पाया जाएगा और कोशिकांग भी झिल्लीवत पाए जाएंगे। कुछ प्रोटिस्टा में कसाक, पक्षमाप भी पाए जाते हैं। इनका जनन अलैंगिक विधि और लैंगिक विधि द्वारा भी होता है। ओके, कोशिकाओं के संलयन और युग्मनज बनने की विधि भी इनमें है। तो अर्थात लैंगिक प्रजनन भी करते हैं और अलैंगिक भी। ओके, आ, इसके अंतर्गत रखा गया है जो प्रोटिस्टा के अंतर्गत जो जीव आते हैं वो है क्राइसोफाइट, डायनोफ्लैजिलेटेड, यूग्नोलॉइड और अपकवक और प्रोटोजोआ। क्राइसोफाइट, डायनोफ्लैजिलेट, यूग्लिनॉइड, अपकवक, प्रोटोजोआ, इसके अंतर्गत पांच वर्गों को रखा गया है। तो हम क्राइसोफाइट से पढ़ना शुरू करते हैं। ओके, देखिए नाम ही है क्राइसोफाइट। ओके, आ, इनको डायएटमी मृदा करोड़ों वर्ष से जमा होने के कारण इनके अवशेषों को डायएटमी मृदा भी कहते हैं। और चूंकि ये कणिकामय होते हैं सिलिका के जमा होने के कारण, इनकी भित्तियों पर सिलिका होती है और सिलिका के वजह से ये कणिकामय होते हैं, जिसके कारण इनका उपयोग पॉलिश, तेल, सिरप बनाने में होता है। ओके, तो प्रमुख समुद्र का मुख्य उत्पादक है ये। आ, इस समूह के अंतर्गत डायटम और सुनहरे शैवाल को रखा गया है, या, या खारे पानी में भी मिलते हैं और मीठे पानी में भी, बहुत छोटे होते हैं। और सबसे खास बात इनकी कोशिका भित्ति जो होती है वो सिलिका की बनी होती है, जिसके कारण ये नष्ट नहीं होते हैं और बहुत लंबे समय तक अवशेष के रूप में करोड़ों वर्ष तक जमा होकर के अवशेष के रूप में डायटमी मृदा भी बनाते हैं। तो मृत डायटम अपने परिवेश यानी अपने आवास स्थान में कोशिका भित्ति के अवशेष बहुत बड़ी संख्या में छोड़ जाते हैं, जिसके कारण वहाँ की मृदा डायटमी मृदा होती है और उसको उपयोग किया जाता है। डायटम की जो कोशिका भित्ति वो साबुनदानी की तरह होती है, जैसे साबुन एक एक में साबुन आप रखते हैं और ऊपर कैसे कवर कर लेता है, उसी प्रकार ये एक से एक के अंदर दूसरा फिट हो जाता है। ओके, तो ये है आपके पास क्राइसोफाइट। दूसरा है डाइनोफ्लैजिलेटेड। डाइनोफ्लैजिलेटेड डाइनोफ्लैजिलेटेड ये मुख्यतः समुद्री होते हैं, प्रकाश संश्लेषण करते हैं, वर्णक की उपस्थिति के कारण अलग अलग होते हैं, पीले, हरे, भूरे, नीले, लाल दिखाई दे सकते हैं। इनकी कोशिका की जो भित्ति होती है उसके बाहर की सतह पर सेलुलोज उपस्थित होता है। सेलुलोज की कड़ी पट्टियाँ होती हैं, है ना, पट्टियों के रूप में। और इनमें दो, इनके ऊपर दो कशाभ पाए जाते हैं। कसाब चलने में मदद करते हैं। एक लंबवत कसाब होता है इस तरीके का और एक अनुप्रास्थ कसाब होता है इस तरीके का, एक लंबवत और एक अनुप्रास्थ कसाब। ओके, और अनुप्रास्थ कसाब जो होता है, अनुप्रास्थ रूप से भित्ति पट्टिकाओं के बीच में एक खांच में लाल रंग का जो लाल दिखने वाला होता है, लाल वर्ण के कारण उपस्थित डाइनोफ्लैजिलेट, वो समुद्र में इतनी ज़्यादा संख्या में होते हैं कि जिसके कारण समुद्र लाल रंग के दिखाई देते हैं, लाल समुद्र भी जिनको कहते हैं। और बहुत ज़्यादा संख्या में होने के कारण ये विषाक्तता उत्पन्न करते हैं पानी में, जिसके कारण मछलियाँ और समुद्री जीव मर जाते हैं। ओके, तो ये था डाइनोफ्लैजिलेटेड। इनके अलग-अलग वर्णों के कारण इनका कलर अलग-अलग होता है, मैंने बता दिया, पीले, हरे, भूरे, नीले और लाल। और अत्यधिक मात्रा में पाए जाने के कारण पूरा का पूरा समुद्र ही लाल दिखने लगता है। ओके, जिस जगह पे ये उपस्थित होते हैं तो उस जगह के समुद्र का कलर लाल रंग का दिखाई देने लगता है और ये विषाक्तता उत्पन्न करते हैं, जिसके कारण यानी कि पानी को जहरीला बना देते हैं, जिसके कारण समुद्री जीव मर जाते हैं। ओके, नेक्स्ट है यूग्लेनॉइड। ओके, देखिए ये दोनों प्रकार का हो सकता है। ये प्रकाश संश्लेषी भी है। प्रकाश संश्लेषण द्वारा जब सूरज की उपस्थिति में प्रकाश अवशोषित करके अपना खाना खुद बनाता है, लेकिन जब सूर्य उपस्थित नहीं होता तो ये दूसरे जीवधारियों का शिकार करके परपोषी की तरह व्यवहार करता है। ओके, इस ये स्वच्छ जल में पाया जाता है। कोशिका भित्ति के बाहर एक प्रोटीन की परत पाई जाती है जिसे कहते हैं पैलिकल, जो लचीलापन देती है इसको। इसमें दो कसाब होते हैं, एक छोटा और एक बड़ा। ओके, इसका उदाहरण है युगलेना, याद रखिएगा, उदाहरण युगलेना। ओके, अब है अवपंक कवक। अवपंक कवक जो होते हैं वो मृतपोषी होते हैं। मृतपोषी यानी सड़े गले मरे हुए चीज़ों के ऊपर सड़े गले टहनियाँ, पत्ते, जैविक पदार्थ जो सड़ जाते हैं उनका भक्षण करके अपने जीवन को जीवन यापन करते हैं। ओके, आ, एक बुक की लैंग्वेज ही इसके लिए बता रही हूँ कि जब अनुकूल परिस्थिति होती है तो ये समूह बना लेते हैं जो बहुत लंबा बहुत बड़ा समूह बन जाता है और प्रतिकूल परिस्थिति में ये फट जाते हैं और बिखर जाते हैं और वापस आ, अपने ग्रोथ करना शुरू कर देते हैं और बीजाणुओं को इधर से उधर वायु के साथ बिखर जाता है और वहाँ उगना शुरू हो जाते हैं। प्रोटोजोआ प्रोटोजोआ जानते ही हैं, मोस्टली आप बचपन से पढ़ते आ जा रहे हैं। अमीबा इसी के अंतर्गत आता है। सभी प्रोटोजोआ परपोषी होते हैं। तो प्रोटोजोआ को चार समूह में बांटा गया है। पहला अमीबीय प्रोटोजोआ। प्रोटो प्रोटोजोआ अब तक आप समझते हैं, बच्चे छोटे कहते हैं मैडम अमीबा, तो प्रोटोजोआ एक प्रोटिस्टा का प्रोटिस्टा जगत जगत का एक समूह है। ओके, तो ये भी चार भाग में बटे हुए हैं, अमीबीय प्रोटोजोआ, कसाभिक प्रोटोजोआ, पक्ष्माभिक प्रोटोजोआ और स्पोरोजोआ, जिसके बारे में हम अपनी अगली वीडियो में पढ़ेंगे। ओके, तो आज के लिए इतना ही। आ, हम अगले टॉपिक के साथ अपने अगले वीडियो में मिलेंगे। Thank you.